Welcome to my channel friends. आज हम बात करने वाले हैं टॉप ऑडियो ट्रांजिस्टर्स के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं कि एम्पलीफायर के आउटपुट स्टेज में ट्रांजिस्टर का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है। वैसे तो बहुत सारे ट्रांजिस्टर्स हैं, लेकिन मैंने ऐसे टॉप टेन ट्रांजिस्टर चूज़ किए हैं जो आराम से India में अवेलेबल हैं और आप उन्हें अपने एम्पलीफायर के आउटपुट स्टेज में यूज कर सकते हैं। वैसे तो एम्पलीफायर में ट्रांजिस्टर को सेलेक्ट करने के लिए बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं जो कि एक डिज़ाइनर ही अच्छे तरीके से समझ सकता है, और उन चीज़ों को अगर मैं यहाँ पे डिस्कस करूँ तो ये वीडियो काफ़ी बोरिंग हो जाएगा। इसलिए मैंने सिर्फ थ्री मेन पैरामीटर्स लिए हैं जिनके बेस पर हम डिसाइड करेंगे कि कौन सा ट्रांजिस्टर कितने नंबर पर है। और पहला पैरामीटर है दोस्तों पावर, यानी कि ये ट्रांजिस्टर हमारा कितना आउटपुट दे सकता है। और दूसरा है ऑपरेटिंग वोल्टेज, यानी कि कितने मैक्सिमम वोल्टेज पे ये ऑपरेट कर सकता है। और तीसरा पैरामीटर है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और उसे समझना थोड़ा सा मुश्किल है, उसे हम बोलते हैं एफटी, यानी कि ट्रांजिशन फ्रीक्वेंसी। और ये ट्रांजिशन फ्रीक्वेंसी क्या होती है और कितनी इंपॉर्टेंट होती है, जिस तरीके से आप वीडियो में आगे बढ़ेंगे आपको सारी चीज़ें क्लियर होती जाएंगी। और थोड़ा भी ये वीडियो स्किप मत कीजिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है और काफ़ी सारी बीच में और भी इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी जिससे आपको बहुत ही हेल्प होगी। इससे पहले कि इस वीडियो को मैं स्टार्ट करूं, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, आपके सब्सक्रिप्शन की बहुत सारी ज़रूरत है मुझे। और साथ में ही जो भी लिंक मैं अमेजन वगैरह के देता हूं उससे आप खरीदारी कीजिए तो मुझे थोड़ी सी कुछ इस चैनल को चलाने के लिए हेल्प मिल जाएगी। तो आइए अब हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो ट्रांजिस्टर्स मेरे पास हैं उनको मैं एक्चुअल में दिखा दूंगा, जो ट्रांजिस्टर्स मेरे पास नहीं है उनको मैं डेटा शीट के थ्रू एक्सप्लेन कर दूंगा। तो टॉप टेन की लिस्ट में दसवें नंबर पे जो ट्रांजिस्टर आता है दोस्तों, उसका नाम है टू एन तीस पचपन। इस ट्रांजिस्टर का नाम आपने जरूर सुना होगा। आपको मैं जो पैकेज दिखा रहा हूँ वो प्लास्टिक पैकेज है, बट, बट ये ट्रांजिस्टर बेसिकली मेटल पैकेज में आता है। अभी ये प्लास्टिक पैकेज में भी आता है। और ये एक एन पी एन ट्रांजिस्टर है तीस पचपन, और साथ में इसका कप्लीमेंट्री भी आता है यानी कि पी एन पी, जो कि उनतीस पचपन है ट्रांजिस्टर। और जैसा कि आप जानते हैं कि अगर किसी एक टाइप का ट्रांजिस्टर यूज करके, यानी कि सिर्फ एन पी एन या सिर्फ पी एन पी, अगर हम कोई एम्पलीफायर बनाते हैं तो इस तरह के एम्पलीफायर की टोपोलॉजी को हम बोलते हैं क्वासी कप्लीमेंट्री टोपोलॉजी, यानी कि हमारी आउटपुट डिवाइसेस एक ही टाइप की है, पी एन पी है या एन पी एन है। ये एक बहुत ही ओल्ड ट्रांजिस्टर है, सिक्सटीज़ में इसका इन्वेंशन हुआ था और सेवेंटी में इसमें काफ़ी अच्छा सुधार किया गया, और सेवेंटीज़ में जो सुधार किया गया उसकी वजह से ये ऑडियो के लिए परफेक्ट हो गया। और सच कहिए तो ये पहला ऐसा ट्रांजिस्टर था जो स्पेसिफिकली ऑडियो फ्रीक्वेंसीज के लिए डिज़ाइन किया गया था। तो इसका टेक्निकल डाटा क्या है दोस्तों, सिर्फ तीन पैरामीटर मैं आपको बताऊंगा। पहला तो है इसकी वर्किंग वोल्टेज, ये 60 वोल्ट मैक्सिमम पे काम कर सकता है, यानी कि कलेक्टर और इमीटर के बीच में मैक्सिमम 60 वोल्ट रहना चाहिए। उसके बाद ये 7 एम्पियर के करंट ले सकता है और 115 वाट की पावर डिसिपिएट कर सकता है। डिसिपिएशन और आउटपुट पावर में अंतर होता है। डिसिपिएशन का मतलब होता है कि ये ट्रांजिस्टर टोटल इतनी पावर दे सकता है। अब सपोज कीजिए कि तीस पचपन अगर 115 वाट का है तो ये 50-60 वाट ही दे पाएगा, क्योंकि बाकी की पावर जो है हीट के फॉर्म में वेस्ट होगी। तो इस तरीके से डिसिपिएशन और आउटपुट पावर में अंतर है। तो दोस्तों अगर आप 30 55 और 29 55 का एक पेयर यूज़ करते हैं तो आप आराम से 40-50 वाट का एम्पलीफायर एक बना सकते हैं, जिसको कि आप प्लस माइनस थर्टी वोल्ट की सप्लाई देंगे। जब भी आप डुअल पावर सप्लाई देते हैं किसी ट्रांजिस्टर को तो वर्किंग वोल्टेज आपको आधी लेनी पड़ती है, क्योंकि तो कलेक्टर और इमीटर के बीच में अगर आप टोटल वोल्टेज काउंट करेंगे तो इफेक्टिव वोल्टेज डिफरेंस जो है आपका 60 वोल्ट हो जाएगा, 30 का डबल हो जाएगा। इसलिए अगर 60 वोल्ट का ट्रांजिस्टर है तो डुअल सप्लाई में उसे प्लस माइनस थर्टी वोल्ट के साथ ही हम यूज कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया है कि ये काफ़ी पुराना ट्रांजिस्टर है, तो पहले जब ये बना था तो ये ऑडियो के लिए बिल्कुल ही सही नहीं था। बाद में इसकी टेक्नोलॉजी सेवेंटीज़ में थोड़ी सी सुधार की गई, इपिटैक्सियल टेक्नोलॉजी से बनाया जाने लगा, तो इस वजह से इसकी फ्रिक्वेंसी में थोड़ा सा सुधार आया। और फ्रिक्वेंसी से क्या होता है दोस्तों, मैं आपको यहीं पे बता देता हूँ। जो मैं आपको एफ टी बता रहा हूँ उसका क्या इंपॉर्टेंस है आप इससे समझ सकते हैं कि जैसे जैसे ट्रांजिस्टर की वर्किंग फ्रिक्वेंसी आप बढ़ाते हैं वैसे वैसे उसका गेन कम होता जाता है। जैसे ये किसी ट्रांजिस्टर का डेटा शीट है, इसमें अगर हम सपोज कीजिए, चलिए इसको मेगाहर्ट्ज मान लीजिए, लगभग 5 मेगाहर्ट्ज के आसपास बिल्कुल लीनियर है, यानी कि गेन इसका बराबर है। लेकिन 5 मेगाहर्ट्ज से जैसे ही ज़्यादा फ्रीक्वेंसी इसकी जाती है तो इसका गेन कम होने जाता है। सिंपल वर्ड्स में अगर कहा जाए तो किसी भी ट्रांजिस्टर की पावर और गेन दोनों ही फ्रीक्वेंसी बढ़ने के साथ कम होते चले जाते हैं। तो ये ट्रांजिस्टर या कोई भी ट्रांजिस्टर जितना अच्छा लो फ्रीक्वेंसी पे काम करेगा उतना ही अच्छा हाई फ्रीक्वेंसी पे काम नहीं करेगा। और नॉर्मली ये माना जाता है दोस्तों कि जिस फ्रीक्वेंसी पर आपको काम लेना है उससे कम से कम 10-20 गुना ज़्यादा एफटी आपका होना चाहिए। तो उस नज़रिए से अगर आप देखेंगे तो 20 से लेकर 20 किलो हर्ट्ज तक की ऑडियो फ्रीक्वेंसी हमें एम्पलीफाई करनी होती है Audio Amplifier में। और इस ट्रांजिस्टर की एफटी यानी कि ट्रांजिशन फ्रीक्वेंसी एक से लेके 2.5 मेगा हर्ट्ज तक होती है। तो आप कहेंगे कि काफ़ी अच्छी है, लेकिन इसमें भी एक लोचा है। लोचा ये है दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको एक बहुत ही सिंपल एग्जांपल से बताना चाहूँगा। जैसे कि अगर एक कार है आपके पास या एक बाइक है, तो अगर कोई बाइक ज़्यादा सीसी की है, सपोज कीजिए कि 1000 सीसी की है, तो उसकी मैक्सिमम स्पीड ज़्यादा होगी, यानी कि हो सकता हो कि 200 की टॉप स्पीड हो। तो अगर आप उस बाइक को 100 की स्पीड से चलाते हैं तो कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा, उस बाइक के इंजन पर हीट नहीं होगा। लेकिन कोई बाइक 100 सीसी की है जिसकी मैक्सिमम स्पीड जो है 100 किलोमीटर पर आवर्स है, उसको अगर आप 100 की स्पीड पर या 90 की स्पीड पर चलाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा इंजन उसका हीट हो जाएगा, क्योंकि आप उसको टॉप एंड पे चला रहे हैं, जबकि ज़्यादा सीसी वाली बाइक जो है उसको आप मिड एंड पे चला रहे हैं। तो सिंपल वर्ड्स में हम ये कह सकते हैं कि किसी ट्रांजिस्टर की ट्रांजिशन फ्रीक्वेंसी यानी कि एफ जितनी ज़्यादा होती है उससे हम उतना ही ज़्यादा फ्रीक्वेंसी की आउटपुट ले सकते हैं, यानी कि ऑडियो हमारी हाई फाई मिलेगी। तो आजकल आप जानते हैं कि हाई फाई ऑडियो का ज़माना है, तो ये एफ जितना ज़्यादा हो उतना ही अच्छा रहेगा। तो इसका भी ठीक है, कोई बुरा नहीं है, लेकिन आगे के आप ट्रांजिस्टर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इसका अच्छा है या बुरा है। तो कुल मिला के ये अच्छा ट्रांजिस्टर है। अगर आप घर में यूज कर सकते हैं तो टू नाइन डबल फाइव और थ्री जीरो डबल फाइव का पेयर यूज़ कीजिए। 40 वाट तक की आउटपुट आपको सिंगल पेयर देगा। फोर पेयर्स लगा के आप 100 वाट तक की आउटपुट भी इससे ले सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा वोल्टेज के लिए और बहुत ज़्यादा हाई फाई क्वालिटी के लिए ये सूटेबल नहीं है, क्योंकि ओल्ड जनरेशन का ट्रांजिस्टर ये हो चुका है। और ये पहले मेटल में आता था, अगर आपको ओरिजिनल में मेटल में मिल जाए तो मेटल में लीजिए, क्योंकि इसका हीट डिसिपिएशन ज़्यादा होता है। और ये जो फ्लैट पैक आते हैं इनका हीट डिसिपिएशन अच्छा नहीं होता है, बिकॉज ओरिजिनल आजकल मिलता नहीं है, तो इस तरह का ही आप लीजिए तो ज़्यादा अच्छा है। ये T I P three zero double five है जो कि ओरिजिनल एस टी कंपनी का है। तो डुप्लीकेट में मेटल लेने से अच्छा है कि आप ओरिजिनल में प्लास्टिक पैकेज लीजिए। मिड फाई इसको बोल सकते हैं, हाई फाई ट्रांजिस्टर आप इसको नहीं बोल सकते हैं। नाइन्थ नंबर पे है हमारा ये ट्रांजिस्टर, बहुत ही जाना पहचाना two N three double seven three, और इसके बारे में एक डिटेल वीडियो मेरे चैनल पे पड़ा है, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। और दोस्तों ये एक बहुत ही अच्छा, बहुत ही पावरफुल, ज़बरदस्त ट्रांजिस्टर है। थोड़ा सा हाई फ्रीक्वेंसी के मामले में 3055 से थोड़ा सा कम है ये। तो इसकी मैक्सिमम वर्किंग वोल्टेज है यानी कि वी सी ई ओ जिसको हम बोलते हैं 140 वोल्ट, और इसका एफ टी है एक से लेके ढाई मेगाहर्ट्ज़ तक का, और इसका कलेक्टर करंट है 16 एम्पियर का जो कि बहुत ज़्यादा है, और 150 वाट इसकी डिसिपिएशन पावर है। और फ्रेंड्स ये बहुत ही चुनिंदा ट्रांजिस्टर्स में से एक है जो गारंटी देते हैं कि डेढ़ एम्पियर ये लेगा 100 वोल्ट की पावर सप्लाई पर। बाकी कोई ट्रांजिस्टर आजकल के जो है वो गारंटी नहीं दे सकते हैं, बट ये गारंटीड है। तो इसलिए एक बहुत मजबूत अगर आपको एम्पलीफायर बनाना है तो इससे आप बना सकते हैं। लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा कि आज अगर आप एक एम्पलीफायर बनाते हैं इस ट्रांजिस्टर को लेके, तो आप सब बूफर एम्पलीफायर बनाइए, मिड और हाई के लिए इसका यूज़ मत कीजिए क्योंकि उतनी फ्रीक्वेंसीज को ये सपोर्ट नहीं कर पाता है। दूसरी बात, ओरिजिनल मिलता भी नहीं है ये, ओरिजिनल बेल कंपनी का अगर आप ले लें तो ज़्यादा अच्छा है। और इसका कप्लीमेंट्री जो है two N double six zero nine आता है, और ये कप्लीमेंट्री आज तक मैंने कभी मार्केट में नहीं देखा है। अगर आपके मार्केट में ये अवेलेबल है तो आप अपने कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ये हंड्रेड रुपीज़ का लगभग आता है। और इस थ्री डबल सेवन थ्री ट्रांजिस्टर का यूज़ करके आप plus minus seventy volt supply तक का एम्पलीफायर बना सकते हैं। ऐसे कम ही ट्रांजिस्टर हैं जिनकी वोल्टेज जितनी दी गई है वहां तक काम करते हैं। नंबर एट पे M G one five double zero three, M G one five double zero five का पेयर है। ये ट्रांजिस्टर दोस्तों अगर आप इसको सच कहिए तो ऊपर जो मैंने ट्रांजिस्टर आपको बताए हैं उनका ये रिप्लेसमेंट है, हाई पावर में मॉडर्न रिप्लेसमेंट है। यानी कि अगर आपके पास तीस पचपन, उनतीस पचपन, सैंतीस तिहत्तर, six six double zero nine नहीं है तो उनकी जगह पर आप इस ट्रांजिस्टर का यूज़ कर सकते हैं। और उसका डाटा आपको मैं ये दिखा देता हूँ।
VCO है इसका 140 वोल्ट और FT है 2 मेगाहर्ट्ज और कलेक्टर करंट इसकी बहुत ज़्यादा है 20 एम्पियर से और 250 वाट डिसिपेशन है। यानी कि इस ट्रांजिस्टर का एक पेयर आप लगा के यूज़ करेंगे तो 150 वाट तक आप एक पेयर से ही ले सकते हैं। और बाकी एक बहुत अच्छा है, मेनली ये पीए यूज़ में आता है, प्रोफेशनल यूज़ में। रेटिंग के हिसाब से इसको आप प्लस माइनस हंड्रेड वोल्ट तक की पावर सप्लाई से चला सकते हैं और ज़्यादा पेयर्स जितने आप लगाते जाएंगे तो पावर बढ़ती जाएगी। आप पावर कुछ इस तरीके से बढ़ती है दोस्तों। सपोज कीजिए कि ये एक ट्रांजिस्टर है, इसका एक पेयर आपने लगाया और 100 वाट की पावर आपको मिली, और बिकॉज ये ट्रांजिस्टर 250 वोल्ट तक की सप्लाई से चल जाता है, तो जब आप दूसरा पेयर लगाएंगे तो आप सप्लाई वोल्टेज को बढ़ा सकते हैं, यानी कि 45 की जगह आप 55 वोल्ट दे सकते हैं। तीन पेयर अगर आपने यूज़ किया तो प्लस माइनस 60 वोल्ट दे सकते हैं। चार पेयर आपने यूज़ किया तो प्लस माइनस 70 वोल्ट दे सकते हैं। पांच पेयर आपने यूज़ किया तो प्लस माइनस 80 वोल्ट दे सकते हैं। इसी तरीके से जो वोल्टेज है आपकी यहाँ पे काम आती है, यानी कि अगर ज़्यादा ट्रांजिस्टर्स आपको पैरेलल में करने हैं तो ये जो VCEO है, यानी कि कलेक्टर इमीटर के बीच की जो वोल्टेज है वो आपको काम आती है। तो बिकॉज ये प्रोफेशनल यूज़ में होता है तो इसको अगर आप 110 110 वोल्ट की सप्लाई देंगे और 10 ट्रांजिस्टर डाल देंगे तो आराम से आपका 1000 वाट जो है एम्पलीफायर रेडी हो जाएगा। तो अपनी इन सब स्पेशलिटीज़ की वजह से ये प्रोफेशनल यूज़ में ज़्यादा होता है, बट ये कॉस्टली है और थोड़ा सा ओल्ड भी हो गया है। मॉडर्न ट्रांजिस्टर इसकी जगह आ गए हैं। पहले के जो प्रोफेशनल एम्पलीफायर बनते थे QSC वगैरह के और ब्रांडेड, उनमें यूज़ होता है, अभी ये रिप्लेस हो गया है, बट अभी भी ये काफ़ी अच्छा ट्रांजिस्टर है। मेरे हिसाब से ये लगभग थ्री हंड्रेड रुपीज़ या थ्री फिफ्टी रुपीज़ का पेयर होना चाहिए। और नंबर सेवन पे है दोस्तों ये टिप थर्टी फाइव सी और टिप थर्टी सिक्स सी। ये ट्रांजिस्टर बहुत ही अच्छा ट्रांजिस्टर है, मॉडर्न हिसाब से ठीक ठाक नई टेक्नोलॉजी के हिसाब से बना है। और बेसिकली ये तीस पचपन उनतीस पचपन का उसी वाटेज में इसका रिप्लेसमेंट है, मॉडर्न रिप्लेसमेंट है। और इसका डाटा है मैक्सिमम VCO इसका 100 है और मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी देखिए यहाँ पे बढ़ गई, तीन मेगाहर्ट्ज इसकी मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी है। और करंट भी बहुत ज़्यादा है, 25 एम्पियर है इसका करंट, बट डिसिपिएशन पावर ज़्यादा है जो कि बहुत सारी चीज़ों से लिमिट होता है इसका। तो 125 वाट का ये है। तो इसका भी सिंगल पेयर अगर आप यूज़ करते हैं तो लगभग आप 40-50 वाट तक का एम्पलीफायर आप यूज़ कर सकते हैं। हाँ, ये आप जो करंट आप ज़्यादा देख रहे हैं उसको आप करंट से ये मत सोचिए कि बहुत ज़्यादा मैं इससे पावर ले पाऊँगा। जैसे मैं आपको एक ट्रांजिस्टर का ये सेफ ऑपरेटिंग एरिया दिखाता हूँ, ये थ्री डबल सेवन थ्री का है। जैसे कि इस ट्रांजिस्टर से अगर आप 10 वोल्ट के नीचे लेते हैं तो 15 एम्पियर तक की करंट आप ले सकते हैं। देखिए यहाँ पर करंट हमारा आ रहा है, लेकिन जैसे ही 10 से आप आगे बढ़ रहे हैं, देखिए लगभग अगर आप 50 वोल्ट पे लेते हैं तो ये करंट हमारी आ गई 3 एम्पियर, यानी कि करंट बहुत कम हो गई। और वहीं पर अगर आप 100 वोल्ट पे आ जाएं तो ये देखिए 1.5 एम्पियर। तो ठीक इसी तरीके से अगर इसका डेटा शीट आप देखेंगे तो ज़्यादा वोल्टेज पे इसकी करंट काफ़ी कम हो जाती है। मिड फाई है, ये भी हाई फाई नहीं है।
बट इससे आप एक अच्छा एम्पलीफायर बना सकते हैं और इसको आप प्लस माइनस फोर्टी फाइव वोल्ट की डुअल सप्लाई पे चला सकते हैं। और ये भी कप्लीमेंट्री में है, दो ट्रांजिस्टर आते हैं 35C और 36C। तो कप्लीमेंट्री सिमेट्री जहां भी आपको यूज हो रहा है वहां पर आप इसको यूज कर सकते हैं। और नंबर सिक्स पे मैंने रखा है दोस्तों two S K one zero five eight और two S J one six two. ये एक मॉस्फेट है और ये एक बहुत ही स्पेशल मॉस्फेट है, इसे आप साधारण मत समझिएगा। इस टाइप के मॉस्फेट को हम वी मॉस्फेट यानी कि वर्टिकल मॉस्फेट बोलते हैं और ये शुरुआती कुछ डिवाइसेस में है मॉस्फेट्स में, जिन्हें स्पेसिफिक ऑडियो के लिए बनाया गया था, क्योंकि जो मॉस्फेट आता है दोस्तों वो स्विचिंग के लिए सूटेबल होता है, ऑडियो के लिए सूटेबल उतना नहीं होता है। बट ये मॉस्फेट स्पेशली ऑडियो के लिए बनाया गया था वर्टिकल टेक्नोलॉजी से, और ये बहुत कॉस्टली है। इसको एक तरह से आप कह सकते हैं कि प्रीमियम डिवाइस है, काफ़ी महंगा मिलता है, ती-, तीन चार सौ रुपये का ये पेयर मिलेगा। और पहले ओरिजिनली इसे हिटाची कंपनी बनाती थी, बाद में इसे रेनेसा और फेयर चाइल्ड भी बनाती है शायद इसे। तो ये दो तीन कंपनी जिसे बनाती है, हिटाची का तो आपको नया में नहीं मिलेगा, शायद ओल्ड स्टॉक मिल जाए। मैक्सिमम सप्लाई वोल्टेज 120 से लेके 160 वोल्ट तक है। जैसे इसमें वेरिएंट आता है ए बी सी, उस हिसाब से मैक्सिमम स्विचिंग फ्रीक्वेंसी होती है। तो इसका एफ टी एक तरह से आप वन मेगाहर्ट्ज मान सकते हैं और कलेक्टर करंट सेवन एम्पियर है और टोटल डिसिपेशन पावर हंड्रेड वाट है। लेकिन इसकी एक खासियत है कि इसका एक पेयर जो है हंड्रेड वाट दे सकता है। मॉस्फेट में एक खासियत होती है कि जितनी स्विचिंग फ्रीक्वेंसी लिखी होती है उसके काफ़ी पास तक ये चला जाता है। तो वन मेगाहर्ट्ज इसकी स्विचिंग फ्रीक्वेंसी है तो आप बीस किलोहर्ट्ज तक इसे आराम से स्विच करा सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और इसे प्लस माइनस सेवेंटी वोल्ट तक की सप्लाई से आप चला सकते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने आपसे कहा कि ये एक प्रीमियम डिवाइस है, काफ़ी कॉस्टली आता है और बिल्कुल रेयर भी है, इंडियन मार्केट में आपको मिलेगा। काफ़ी आप इंक्वायरी करेंगे, किसी को ऑर्डर देके मंगाएंगे तो आपको मिल जाएगा। और नंबर सिक्स पर ये ट्रांजिस्टर है दोस्तों T I P one forty two और T I P one forty seven. इसमें से T I P one forty two N P N है और one forty seven P N P है। और दोस्तों ये ट्रांजिस्टर है, लेकिन बहुत सावधान हो जाइए क्योंकि इसके काफ़ी सारे एम्पलीफायर के सर्किट हैं मार्केट में और लोग अक्सर मुझसे पूछते रहते हैं कि इसको उसकी जगह पे यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये पावर डार्लिंगटन ट्रांजिस्टर है, यानी कि इसके अंदर ड्राइवर स्टेज भी ट्रांजिस्टर के साथ लगी होती है, तो इसको आप सिंपली किसी सर्किट में रिप्लेस नहीं कर सकते हैं। ये एक पावर डार्लिंगटन है तो इसे किसी दूसरे पावर डार्लिंगटन ट्रांजिस्टर से ही रिप्लेस कीजिए। और इस ट्रांजिस्टर को यूज़ करने से आपको एक फ़ायदा हो जाता है कि जो ड्राइवर स्टेज है वो आपके एम्पलीफायर से हट जाती है। जो एम्पलीफायर में वी ए एस स्टेज होता है वहीं पर आप डायरेक्टली इस ट्रांजिस्टर को लगा सकते हैं, ड्राइवर स्टेज लगाने की ज़रूरत नहीं है। और इस ट्रांजिस्टर की मैक्सिमम वर्किंग वोल्टेज है हंड्रेड वोल्ट और इसकी एफ टी बहुत ज़्यादा है। ये ट्रू हाई फाई ट्रांजिस्टर है, तुरंत आप समझ लीजिए बीस से तीस मेगाहर्ट्ज़। कहाँ अभी तक जो हम ट्रांजिस्टर देख रहे थे उनकी एक दो तीन मेगाहर्ट्ज़ थी और ये बीस से तीस मेगाहर्ट्ज़ तक का है।
और 10 एम्पियर इसका कलेक्टर करंट है और टोटल डिसिपिएशन पावर इसकी 125 वाट है। फिर भी डिसिपिएशन पावर ज़्यादा है, लेकिन 50 वाट से ज़्यादा, 60 वाट से ज़्यादा ये सिंगल पेयर नहीं दे पाता है। हाँ, इसका पेयर आप बढ़ा दें तो 100 वाट दो पेयर से आप ले सकते हैं, 100 110 वाट। और इसमें गेन भी बहुत ज़्यादा होता है, बहुत तेज़ आवाज़ आती है। तो अगर आप एक हाई गेन वाला एम्पलीफायर बनाना चाहें तो इस ट्रांजिस्टर को आप प्रेफर कीजिए। और ये ट्रूली आजकल के मायने के हिसाब से ट्रूली हाई फाई एम्पलीफायर आप इससे बना सकते हैं। आपकी 20 से लेकर 20 किलो हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी को बहुत आराम से ये कवर करेगा, लीनियरिटी बहुत ही अच्छी होगी। और इसके हाई फाई कैरेक्टर की वजह से ही मैंने इसको लिस्ट में नंबर फाइव पे रखा है। और नंबर फोर पे मैंने दो ट्रांजिस्टर रखे हैं क्योंकि इन दोनों का कैरेक्टर्स एक दूसरे से काफ़ी मिलता जुलता है, M J L one five zero one four और M J L one five zero two five. One four जो है आपका एन पी एन है, टू फाइव आपका पी एन पी है और ठीक इसी तरह का एक ट्रांजिस्टर है M J L two double one nine three और two double one nine four. और इन दोनों की maximum working voltage two fifty volt है, यानी कि इसको प्लस माइनस एक सौ बीस वोल्ट से आप आराम से चला सकते हैं। और, और इन दोनों का एफ टी जो है फोर मेगा हर्ट्ज है और कलेक्टर करंट सिक्सटीन एम्पियर है। बस डिसिपेशन पावर में थोड़ा सा अंतर है। चौबीस पच्चीस का पेयर आपका जो है टू फिफ्टी वाट्स देता है और नाइन थ्री नाइन फोर का पेयर आपका टू हंड्रेड वाट देता है। ओवरऑल एक पेयर से आप लगभग 110-120 वाट का एम्पलीफायर आप इससे बना सकते हैं। बट जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, इनकी ऑपरेटिंग वोल्टेज बहुत ही ज़्यादा है, 120 वोल्ट के लगभग में है। तो ज़्यादा पेयर्स आप इसके लगाएंगे तो 1000-2000 वाट के एम्पलीफायर आप इससे डायरेक्टली क्लास ए बी में बना सकते हैं। आजकल के मॉडर्न एम्पलीफायर में पी ए एम्पलीफायर्स में इन्हीं ट्रांजिस्टर्स को यूज़ किया जाता है। यद्यपि ये हाई फाई ट्रांजिस्टर नहीं है आज के स्टैंडर्ड से, बट ये पी ए एम्पलीफायर में बहुत अच्छे तरीके से यूज होते हैं और बहुत बड़े-बड़े बल्कि एम्पलीफायर और बहुत मजबूत स्ट्रांग एम्पलीफायर आप इनसे बना सकते हैं। बट वही प्रॉब्लम है इनके साथ कि काफ़ी कॉस्टली है, पाँच छः सौ रुपये का एक पेयर इनको आपको मिलेगा। और दोस्तों अब टॉप वन टू थ्री की बारी आ गई है। तो टॉप थ्री में जो हमारा है तीसरे नंबर पर वो है I R F two forty और I R F nine two forty, यानी यानी कि एक एन चैनल का मॉसफेट है और दूसरा पी चैनल का मॉसफेट। और दोस्तों इनकी वर्किंग वोल्टेज है 200 वोल्ट, यानी कि इसे प्लस माइनस ऑफ 100 वोल्ट तक की पावर सप्लाई से यूज कर सकते हैं। सेफली आप कहें तो प्लस माइनस 90 वोल्ट से यूज कर सकते हैं। और 1 मेगा हर्ट्ज इसकी फ्रीक्वेंसी है, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया मॉसफेट जो है काफ़ी हाई फ्रीक्वेंसी तक उसका गेन गड़बड़ नहीं होता है, इसलिए 1 मेगा हर्ट्ज का ही मॉसफेट है तो वो आपके 10-20 मेगा हर्ट्ज वाले ट्रांजिस्टर से टक्कर ले लेगा। और ये 12 एम्पियर की करंट लेता है, लेकिन 12 एम्पियर की रेगुलर कांस्टेंट करंट लेता है और पल्स्ड करंट अगर आप इसे लेंगे तो 48 एम्पियर्स की करंट ये ले सकता है। बहुत ही तगड़ा मॉसफेट है ये, देखने में जैसा भी छोटा हो।
और पावर डिसिपेशन भी इसकी अच्छी है 150 वाट है। और ये कुछ दोस्तों रेयर ट्रांजिस्टर या मॉसफेट्स में से है, जिसे आप सच कहिए तो एक एम्पलीफायर का पेयर लगा के डेढ़ सौ वाट तक की पावर आप इसे रियली ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं आपको ये डिस्कस करता चलूँ कि ये एक हेक्सफेट है। हेक्सफेट यानी कि बेसिकली स्विचिंग के लिए बनाया गया है, audio technology के लिए इसे नहीं बनाया गया है। तो इस ट्रांजिस्टर को यूज करके हम एक अच्छा एम्पलीफायर डिजाइन कर सकते हैं। इसका जो ड्राइवर स्टेज है फ्रेंड्स हेक्सफेट का या मॉसफेट का, उसको वोल्टेज ज़्यादा चाहिए होती है, क्योंकि बेसिकली मॉसफेट जो होता है वोल्टेज ड्रिवन होता है और आपका ट्रांजिस्टर जो होता है वो करंट ड्रिवन होता है। तो अगर आप इसका एक सर्किट बना रहे हैं तो उसके ड्राइवर स्टेज को आपके आउटपुट स्टेज से कुछ 10-20 वोल्ट ज़्यादा चाहिए होती है। यानी कि अगर प्लस माइनस हंड्रेड वोल्ट पर इसका आउटपुट स्टेज आप बनाते हैं तो ड्राइवर स्टेज जो है आपका प्लस माइनस 110 वोल्ट पे बनाना पड़ेगा। अगर आप इससे खुद का एम्पलीफायर डिजाइन करना चाहते हैं तो ये भी बहुत डिफिकल्ट है, क्योंकि आपको बहुत सारे मॉसफेट खरीदने पड़ेंगे, क्योंकि इनको जब हम आउटपुट स्टेज में यूज़ करते हैं तो इनकी मैचिंग बहुत ही ज़्यादा होनी चाहिए, बहुत ही क्लोज मैचिंग होनी चाहिए। इनका बीटा या गेन वगैरह जो है, जैसे ये ट्रांजिस्टर है, इसको अगर मैं लूँ तो किसी एक ट्रांजिस्टर का gain H F E one twenty है, किसी का वन थर्टी है, तो चल जाएगा। लेकिन इसमें प्लस माइनस एक दो या पाँच का ही फ़र्क होना चाहिए, इसमें आपका दस बीस का भी फ़र्क चढ़ जाता है। इसका चार पेयर यूज़ करके आप 500 वाट का एम्पलीफायर आराम से बना सकते हैं। अभी हम आते हैं नंबर दो पर। नंबर दो पर भी हमारे पास दो ऑप्शंस हैं, इसलिए ये प्लेस टाई हो जाता है। M J W three two eight one जो कि एन पी एन है और उसका कम्प्लीमेंट्री पी एन पी है N J W one three zero two, और ठीक उसी तरीके से M J L four two eight one, M J L four three zero two. M J W three two eight one की सप्लाई वोल्टेज है टू थर्टी वोल्ट और M J L four two eight one की सप्लाई वोल्टेज है थ्री फिफ्टी वोल्ट। सबसे ज़्यादा वोल्टेज का ट्रांजिस्टर मेरी लिस्ट में यही है। दोनों की एफ टी बहुत ही तगड़ी है। थ्री टू एट वन की थर्टी मेगाहर्ट्ज है और फोर टू एट वन की थर्टी फाइव मेगाहर्ट्ज है, और दोनों का कलेक्टर करंट भी फिफ्टीन फिफ्टीन एम्पियर है और दोनों ही लगभग 200 और 230 वाट के हैं। लेकिन एक ध्यान रखिए कि ये बहुत ही कॉस्टली ट्रांजिस्टर्स हैं और मार्केट में 500-600 रुपये से कम का इनका एक पेयर नहीं मिलेगा। बट यही एक ऐसे ट्रांजिस्टर हैं जो कि आपको हाई फाई और पीए यूज़ दोनों में ही ले सकते हैं और इनका एक पेयर यूज़ करके आप लगभग 120 वाट की पावर ले सकते हैं। तो अगर इसका आप 10 पेयर यूज़ करते हैं तो 1200 वाट आरएमएस की आउटपुट आपको क्लास ए बी के कॉन्फ़िगरेशन से ही मिल सकती है। क्लास एच से तो आप इससे 2000, 4000, 5000 वाट तक के एम्पलीफायर बना सकते हैं। तो दोस्तों बेसिकली इसी ट्रांजिस्टर को मुझे नंबर एक पे रखना था, आ, लेकिन नंबर एक पे मैंने क्यों नहीं रखा ये चीज़ आपको बाद में पता चल जाएगी। और हमारी इस लिस्ट का विनर है two S A one nine four three, two S C five two double zero. आप इस ट्रांजिस्टर पेयर को पहचान ही गए होंगे।
आजकल सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला ट्रांजिस्टर ये है और ये कई सारे स्पेसिफिकेशंस में नंबर नाइन से कम है, बट इसे नंबर वन मैंने क्यों रखा ये आपको अभी मैं बताता हूँ। तो दोस्तों पहले इसकी स्पेसिफिकेशन देख लीजिए। इसकी वी सी ओ है 230 वोल्ट और इसका एफ टी जो है 30 मेगाहर्ट्ज और कलेक्टर करंट 15 एम्पियर है और पावर डिसिपेशन 150 वाट है। और इसका सिंगल पेयर आप यूज़ करके आइडियली, जैसा कि इसकी डेटा शीट में दिया हुआ है, इसके हिसाब से आप 100 वाट का एम्पलीफायर इसके सिंगल पेयर से बना सकते हैं। बट सेफली मैं कहूँगा कि 70-80 वाट इससे लेना एक पेयर से ज़्यादा अच्छा रहेगा, सेफ रहेगा। और पहले दोस्तों ये आता था two S A one nine four three, two S C five two double zero के रूप में, बट अभी ये टी टी और टी टी सी के फॉर्म में आता है। और ये कंफ्यूजन भी बहुत लोगों में है कि टी टी और टू एस ए में क्या अंतर है, तो मैं बता देता हूँ कि टू एस ए और टू एस सी जो था वो ओरिजिनल तोशिबा कंपनी के द्वारा बनाया गया था और because to S A और टू एस सी जो रजिस्ट्रेशन मार्क है वो जेनेरिक है, यानी कि कोई भी उसे यूज कर सकता है। तो बहुत सारी कंपनियों ने उसे कॉपी करना स्टार्ट कर दिया और आपको जान के आश्चर्य होगा, लगभग पाँच साल पहले ही ओरिजिनल टू एस ए और two S C one nine four three five two double zero का प्रोडक्शन बंद हो चुका है, बट मार्केट में अभी भी आता है। किसी के पास बहुत पुराना ओल्ड स्टॉक है तो कह सकते हैं, बट इतनी बात है कि अगर आपको कोई two S A two S C करके देता है तो वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फेक ट्रांजिस्टर आपको दे रहा है। और इन्हीं चीज़ों से रिकवर करने के लिए और इन्हीं सब कमियों को दूर करने के लिए, इन्हीं चीज़ों से लड़ने के लिए तोशिबा ने इन ट्रांजिस्टर को T T A one nine four three और T T C five two double zero के रूप में उतारा है। और ये टी टी ए और टी टी सी इसका रजिस्ट्रेशन सिर्फ तोशिबा के पास है, यानी कि इसका प्रोडक्शन सिर्फ तोशिबा ही कर सकता है और तोशिबा की कंपनी जापान, ताइवान और चाइना में है। अगर आप बल्क में इसे खरीदते हैं तो उसके पैकेट पर आपको पता चलेगा कि ये कहाँ का बना है। बहुत सारे लोग समझते हैं कि टी टी ए और टी टी सी जो है डुप्लीकेट है, तो ऐसा नहीं है। एक और चीज़ बता दूं, टी टी ए और टी टी सी की डाई का साइज जो है original two S A two S C से थर्टी परसेंट छोटा है। तो आपको लगेगा कि ये कम पावर ले सकता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। टेक्नोलॉजी इसकी नई है, डाई छोटी है, ये उतनी ही पावर ले सकता है, फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स इसका उतना ही है, उससे थोड़ा सा बेहतर ही है। और दूसरी बात, नंबर वन पे मैंने इसलिए इसको रखा है दोस्तों क्योंकि पहली बात ये एक high voltage high output transistor होते हुए भी काफ़ी सस्ता है। इसका ओरिजिनल पेयर मैंने जो लिया है मुझे वन ट्वेंटी रुपीज़ में मिला है। आपके यहाँ कितने में मिलता है आप मुझे बता सकते हैं, क्योंकि मैंने एक रिप्यूटेड सप्लायर से लिया था तो मुझे भरोसा है कि ये ओरिजिनल है। और अगर आपको भी चेक करना है तो आप कुछ मत कीजिए, आप मल्टीमीटर से इसका एच एफ ई चेक कीजिए। अगर आपका एक ही बैच का है, यानी कि एक ही डिब्बे से निकला हुआ है, तो इसका एच एफ ई काफ़ी क्लोजिंग में होगा। मैंने जब इन ट्रांजिस्टर को चेक किया तो इनकी एच एफ ई मुश्किल से दो और तीन वेरिएट कर रही थी आसपास में, तो मुझे विश्वास हो गया कि ये एक ओरिजिनल ट्रांजिस्टर है। ज़्यादा चीप तो नहीं है, बट जो इसकी ऑपरेटिंग वोल्टेज है यानी कि 230 वोल्ट, उस, उसके हिसाब से ये सस्ता है 120 रुपीज़ का।
और उस ऑपरेटिंग वोल्टेज का फ़ायदा उठाते हुए आप मल्टीपल पेयर्स लगा के आप, जैसे कि आप सपोज कीजिए कि ये 4302 ट्रांजिस्टर है जो कि छः सौ रुपये का है, आपने एक पेयर लगाया और आपको 150 वाट की आउटपुट मिली, लेकिन उतने ही पैसे में आप इसका चार पेयर खरीद सकते हैं। और जब आप चार पेयर खरीदेंगे तो जब आपका इफेक्टिव एरिया है हीट को डिसिपिएट करने वाला, वो चार गुना हो जाएगा, यानी कि आपका ट्रांजिस्टर ज़्यादा अच्छे तरीके से ठंडा होगा। इसमें आपको बड़ी हीट सिंक लगानी पड़ेगी, पर यहाँ पर आपको कूलिंग कम करनी पड़ेगी। तो इन वजह से आप एक सस्ता ट्रांजिस्टर लगा के भी इक्विवेलेंट परफॉर्मेंस ले सकते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि 300 का मैं एक लूँ और 300 का मैं तीन लूँ तो ये ज़्यादा मेरे लिए बेनिफिशियल है। और दूसरी बात, एक चीज़ जो मैंने आपको नहीं बताई थी वो होता है इनपुट कैपेसिटेंस। ट्रांजिस्टर्स की मैन्युफैक्चरिंग ऐसी होती है कि ये आपका बेस कलेक्टर इमीटर की जो पिंस होती हैं वो बहुत आसपास में होती हैं, उसकी वजह से इनके बीच में एक कैपेसिटेंस क्रिएट हो जाता है। यद्यपि वो कैपेसिटेंस पीएफ की रेंज में होता है, बट बाकी मैंने जितने भी आपको ट्रांजिस्टर दिखाए हैं, यहाँ तक कि नंबर टू वाला भी, उसका भी बेस कैपेसिटेंस जो है 500 पीएफ के आसपास होता है। यानी कि जैसे ही हाई फ्रीक्वेंसी आप देंगे, जो 500 पीएफ जो है वो हाई फ्रीक्वेंसी को अपोज करेगा, आपके ट्रांजिस्टर को उतनी हाई फ्रीक्वेंसी पर चलने नहीं देगा। जबकि इसका जो है आउटपुट कैपेसिटेंस सिर्फ 120 पीएफ के आसपास होता है। तो हाई फ्रीक्वेंसी परफॉर्मेंस ये बहुत ही बढ़िया देता है और ट्रू हाई फाई के लिए नंबर एक का हकदार ये ट्रांजिस्टर है। प्राइस, परफॉर्मेंस और अवेलेबिलिटी के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो ये ट्रांजिस्टर सभी के ऊपर भारी पड़ जाता है। क्लास एच के कॉन्फ़िगरेशन में अगर आपने इस ट्रांजिस्टर का यूज़ किया तो 3000 4000 वाट तक का एम्पलीफायर आप बना सकते हैं और 12-15 पेयर यूज़ करके या 20 पेयर तक का यूज़ करके आप इससे 1 केवी या 1.5 किलोवाट यानी कि 1500 वाट तक का एम्पलीफायर क्लास ए बी में बना सकते हैं। तो इन सब अपनी स्पेशलिटीज़ की वजह से यही ट्रांजिस्टर हमारा विनर है और यही ट्रांजिस्टर हमारा नंबर वन पर आता है। तो दिल खोल के आप इस ट्रांजिस्टर का यूज़ कीजिए और अगर आपको इन ट्रांजिस्टर्स को खरीदना है तो किसी रिलायबल वेंडर से खरीदिए। रिलायबल वेंडर नहीं है तो ऑनलाइन में बहुत सारी कंपनी जैसी हैं जहाँ पे थोड़ा सा महंगा है बट ओरिजिनल ट्रांजिस्टर आपको मिल जाता है, तो वहाँ से इन ट्रांजिस्टर को आप ऑर्डर कर लीजिए। तो दोस्तों उम्मीद है कि टॉप टेन की ये इन्फॉर्मेशन आपके बहुत ही काम आएगी और यहाँ पर जितने भी ट्रांजिस्टर्स मैंने आपको बताए हैं सारे इंटरचेंजेबल थे। बस इतना होगा कि अगर आप ज़्यादा एच एफ ई वाले ट्रांजिस्टर को कम एच एफ ई वाले सर्किट में लगाते हैं तो उस एम्पलीफायर का गेन ज़्यादा हो जाएगा। अगर आप कम गेन वाला ट्रांजिस्टर ज़्यादा गेन वाले ट्रांजिस्टर की जगह पे लगा देते हैं तो उस एम्पलीफायर का गेन कम हो जाएगा। तो कैसा लगा दोस्तों आपको ये वीडियो? मैं उम्मीद करता हूं कि आपके लिए बहुत ही यूजफुल ये वीडियो होगा और जो भी लोग एम्पलीफायर बनाते हैं, रिपेयर करते हैं या जो लोग एम्पलीफायर खरीदने का सोच रहे हैं उनके लिए बहुत ही ये यूजफुल होगा। आपकी जो भी क्वेरी है आप कमेंट बॉक्स में मेरे से पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर रिप्लाई करूंगा। इसी के साथ मैं ये वीडियो फिनिश करता हूँ।
एक गेन सर्किट आपके लिए मैं बनाने वाला हूँ नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि जो मैंने एक एम पी थ्री बोर्ड का सर्किट बनाया था तो बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम है कि इस बोर्ड में ज़्यादा वॉल्यूम नहीं आता है एम्पलीफायर में। तो एक गेन सर्किट मैं आपको बता देता हूँ, जो किसी भी एम्पलीफायर में लगा के अगर आपको लग रहा है कि आपके एम्पलीफायर की गेन कम है तो उसकी गेन आप ज़्यादा कर सकते हैं। तो दोस्तों अगले वीडियो तक के लिए बाय, ओके।